राम राम किसान भाईयों किसान भाईयों मेरा नाम नरेंद कुमार यादो और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल डाक्टर नरेंद कुमार यादो किसान भाईयों मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है जिन किसान भाईयों ने अभी तक हमारे चैनल क थो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें किसान भाहिएं मैं आपको जानकारी आज देना चाहता हूं यह जो पत्ता देख रहे हैं यह मैं आज खीरे की फसल देखने आया हूं खीरे की फसल में यह इसे मानन बोलते हैं घीरा इसमें निकलने भी लगा है फूल भी बहुत अच्छी बढ़िहां फ्लावरिंग है और ये करीबन बहुत ही बढ़िहां लगा हुआ है आप जैसा कि देख पा रहे हैं ये खीरे की जो बराइटी है बहुत ही अच्छी है चाहे जो भी बराइटी हो तो किसान भाईयों मैं आपको इस बीमारी के बारे में जानकारी देने चाहता हूं कि ये जो बीमारी है इसे लीफ माइनर बोलते हैं लीफ माइनर इसके अंदर का जो लीफ माइनर था जो कीड़ा था वो मर चुका है जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये काला काला जो लाइनों के बीच में दिखाई दे रहा है यही है ये पत्ति की जो प्रकास संसलेशन क्रिया है भोजन बनाने की क्रिया है ये प्रभावित होने लगती है और पत्यां खराब होने लगती है जिससे पौधे भोजन ना पाने की वज़ा से पौधे कमजोर पर जाते हैं और कमजोर परने के साथ साथ ये नस्ट भी होने लगते हैं तो इन इस समस्या से आप निजाद पा सकते हैं यदि आपके नजदी की कीड़ नासक कर्षी कीड़ नासक दुकानों पर आपको यह दवा नहीं मिल पाती है तो आप इसके बाद में दूसरी जवद दवा है वो सजंटा कंपनी की कैप कैडिस आती है जिसका टेकनिकल नेम जो होता है वो होता है थायमेक्सोम 75% WG उसका 5 ग्राम परती 15 लीटर पानी के हिसाब से आप गोल बनाकर एक एक हफते पर हर हफते दो बार इस समस्या से आप निप्टारा पा सकते हैं उसके बाद में किसान भाईयों आप जो है यदि आपको थायमेक्सोम भी नहीं मिल पा रहा है तो आपको ट्राइजोफास प्लस डेल्टा मेथरीन जो की भारत इंसक्टी इंडिया इंसक्टी साइड कंबनी का जो है भारत कंबनी का जादू के नाम से जो दवा आती है वैसे यह दवा बंद हो चुकी है किसान भाईयों लेकिन यदि आपको मिल जाती है तो 20 एमेल प्रती 15 किसान भाईयों यह जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें धन्यवाद किसान भाईयों